Hey guys, welcome back to my YouTube channel. और आज की इस वीडियो में हम सीरीज पैरेलल बोर्ड कनेक्शन करना सीखेंगे। पीछे वाले वीडियो पर आपने कमेंट किए थे कि आपने सीरीज पैरेलल दोनों तरह के वायरिंग चाहिए, तो आपकी रिक्वेस्ट पे मैं आपके लिए ये वीडियो लेकर आई हूँ। तो चलिए वायरिंग करना सीख लेते हैं। तो गाइस, वायरिंग करने के लिए मैंने दो सॉकेट, दो स्विच और एक होल्डर लिया है। तो जो हमारा ये वाला सॉकेट और स्विच है, ये हमारा एक एक्सटेंशन की तरह रहेगा, यानी आप इसमें कुछ भी प्लग इन कीजिए और आप इसे यूज कर सकते हैं। और ये वाला रहेगा हमारा सीरीज पैरेलल बोर्ड। तो चलिए अब हम, मैं आपको इसकी वायरिंग करना सिखा देती हूँ। तो गाइस, सबसे पहले हम इस एक्सटेंशन की वायरिंग कर लेते हैं। तो इसके लिए मैं इस स्विच को इस सॉकेट के साथ कनेक्ट कर दूंगी। तो स्विच के ऊपर वाले टर्मिनल से सॉकेट के एल वाले टर्मिनल पर मैं ये वायर कनेक्ट कर दूंगी। तो गाइस, यहाँ पर मैंने ये वायर कनेक्ट कर दिया। अब हम जो हमारा फेज वायर होता है इनकमिंग सप्लाई का, जो हमारे बोर्ड में इनकमिंग सप्लाई आती है, वो वाला वायर हमें कनेक्ट करना है। और वो वायर हम कहाँ पर कनेक्ट करेंगे, इस वाले स्विच पर। तो इस स्विच के नीचे वाले टर्मिनल पर हम ये वायर कनेक्ट कर लेंगे। तो गाइस, अब हमें क्या करना है, अब हमें लेना है एक और वायर और इसे हम कनेक्ट करेंगे इस स्विच के नीचे वाले टर्मिनल से सॉकेट के इस वाले टर्मिनल पर। गाइस, हम ये सीरीज और पैरेलल वाले कनेक्शन कर रहे हैं। तो गाइस, यहाँ पर भी मैंने वायर कनेक्ट कर दिया है। अब हमें क्या करना है, अब हमें एक और वायर लेना है और इसे हम कनेक्ट करेंगे सॉकेट के इस वाले टर्मिनल से होल्डर के ऊपर वाले टर्मिनल पर। ये होल्डर है गाइस। तो गाइस, हम इस वायर को यहाँ पर कनेक्ट करेंगे स्विच के ऊपर वाले टर्मिनल से होल्डर के ऊपर वाले टर्मिनल पर। तो गाइस, इतनी वायरिंग हमारी हो गई है। अब हमें क्या करना है, हमारा जो ये वाला स्विच है इस पर हम फेज सप्लाई पहुंचा देंगे। तो फेज सप्लाई पहुंचाने के लिए यहाँ से यहाँ तक हम एक फेज वायर कनेक्ट कर देंगे। तो गाइस, इतनी वायरिंग हमारी हो गई है। अब हमें क्या करना है, अब हमें करनी है न्यूट्रल वायरिंग। तो न्यूट्रल वायरिंग के लिए हम इस न्यूट्रल वायर को होल्डर के नीचे वाले टर्मिनल पर कनेक्ट कर देंगे। फिर हम इस सॉकेट के न्यूट्रल वाले टर्मिनल पर ये वायर कनेक्ट कर देंगे, यानी कि यहाँ से ये वायर यहाँ पर चली जाएगी। तो गाइस, वायरिंग हमारी कंप्लीट हो गई है। अब हम इसे टेस्ट कर लेते हैं और टेस्टिंग के लिए हम इसे बॉक्स में फिट कर लेते हैं। तो गाइस, हमारा बोर्ड टेस्टिंग के लिए रेडी है। गाइस, वीडियो देखने के बाद अगर आपके मन में इतना सा भी डाउट हो ना, तो आप बेझिझक पूछ सकते हैं।
और आप मुझे नेक्स्ट topic भी बता सकते हैं कि आपको किस topic पे वीडियो चाहिए। तो चलिए गाइस, अब हम इसे टेस्ट कर लेते हैं। तो इधर वाला बोर्ड हमारा सीरीज और पैरेलल में है और इधर वाला हमारा ये एक्सटेंशन की तरह है। तो मैं पहले इसे सीरीज में टेस्ट करके दिखा देती हूँ। तो टेस्ट करने के लिए मैंने यहाँ पर एक लूप ले लिया है। तो आप देख सकते हैं कि हमारा बल्ब सीरीज में जल रहा है। जब आप किसी इक्विपमेंट को सीरीज में टेस्ट करते हैं और ये बल्ब फुल जलता है तो इसका मतलब आपका इक्विपमेंट खराब है। अगर आप किसी चीज को टेस्ट कर रहे हैं और ये बल्ब नहीं जलता है तब भी आपका इक्विपमेंट खराब है। और अगर ये बल्ब डिम जलता है किसी भी इक्विपमेंट को टेस्ट करने पर तो इसका मतलब आधी पावर इसमें आ रही है और आधी पावर आपके इक्विपमेंट में जा रही है, इसका मतलब वो ठीक है। तो गाइस, सीरीज का मैंने आपको समझा दिया है। अब मैं पैरेलल में इसे जला के दिखा देती हूँ। तो पैरेलल में आप इस स्विच से इसे ऑन ऑफ कर सकते हैं। अगर आपको चाहिए तो आप ऑन कीजिए, अगर आपको नहीं चाहिए तो आप इसे ऑफ रख सकते हैं। तो आप इसे पैरेलल में भी यूज कर सकते हैं। इस वाले सॉकेट को आप जिस तरह से और सॉकेट को आप रेगुलरली यूज करते हैं उस तरीके से यूज कर सकते हैं। मैं आपको करके भी दिखा देती हूँ। तो ये मेरे पास एक लैंप है, लैंप को हम इसमें लगाएंगे और यहाँ से ऑन करेंगे। तो गाइस, इस तरीके से आप सीरीज पैरेलल बोर्ड के कनेक्शन करना घर पे ही आसानी से सीख सकते हैं। वीडियो अच्छी लगी है तो लाइक करें। अगर आपका कोई क्वेश्चन या सजेशन है तो कमेंट बॉक्स में कमेंट करें। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में किसी और topic के साथ, किसी और वीडियो के साथ। तब तक के लिए bye bye and take care.